आज की कहानी में हम देखेंगे पैसा कमाने के लिए लोग मेडिकल लाइन का फायदा किस तरीके से उठाते हैं। कहानी के स्टार्ट होते ही हम कोरी और जैफरी नाम के दो भाईयों को देखते हैं। इन दोनों भाईयों ने सभी हॉस्पीटल के इमर्जनसी नंबर को है करके रखा हुआ था। अब जब भी कोई पेशेंट इमर्जनसी नंबर पर कॉल करता है तो वो कॉल इन लोगों के पास आ जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं एक कपल इंटिमेट हो रहा था तब ही अचानक से उस लड़की के हाथ में चाकू गुज जाता है तब ही उसका बॉइफरेंट इमर्जनसी नंबर पर कॉल करता है उस टाइम के बाद ही दोनों भाई एम्बुलेंस लेकर बहां पर पहुँच जा पर दोनों भाई उसे सीक्रेट लोकेशन पर लाकर उसकी सरजरी करते हैं और उसके सारे ओर्गन को एक डॉक्टर के पास बेच देते हैं एक्चुल में दोनों भाई ब्लैक मार्केट में लोगों के ओर्गन्स निकाल कर बेचने का काम करते हैं और इस काम से ये दोनों मोट से कंट्रॉल करता था इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं सिंडी नाम की लड़की अपनी फ्रेंड के साथ जंगल में घूम रही थी अचानक से उसके पैर में पत्थर से चोड़ लग जाती है ये भी लोग इमर्जनसी नमबर पर कॉल करते हैं कुछ टाइम के बाद कोर सिंडी को देखकर उसकी सरजरी नहीं कर पाता जैफरी भी उसे कुछ समय के बाद सरजरी करने के लिए सुला देता है कॉरी भी उसकी बात मान जाता है जब सिंडी होश में आती है तब वो खुद को नेकिट पाती है यहाँ पर वो CCTV कैमरे को भी नोटिस करती है वो हेल्प क सिंडी के फेस पर लात मार कर उसे हटा देती है फिर कोरी उसे धंकी देकर बहां से चला जाता है इसके अगले सीन में हम देखते है जैफरी बहाँ पर आकर सिंडी के गाव को साफ करने लगता है तब ही अचानक से सिंडी जाग जाती है और जैफरी को धका मार कर नीचे गि कुछ टाइम के बाद कोरी सिंडी का पैर देखने के लिए आता है लेकिन वो और बुरी तरीके से उसके पैर को डिसलोकेट कर देता है जिससे सिंडी यहां से भाग ना सके सिंडी को काफी पेन हो रहा था फिर कोरी उससे एक डील करता है अगर वो उसकी सारी बात मानेगी तो वो उसे यह पेन किलर दे देगा सिंडी उसकी बात मान लेती है फिर कोरी उसे पेन किलर दे देता है लेकिन वो पेन किलर नहीं होती बेहोशी की दबाई होती है जिसे पीने के बाद सिंडी बेहोश हो जाती है फिर होश में आने के बाद वो देखती है कोरी उसका रेप कर लेकिन सिंडी में अब इतनी तागत नहीं थी कि वो उसे दूर हटा सके फिर वो हार माल लेती है और कोरी उसका रेप करता रहता है इसके बाद हम देखते हैं जैफरी एक फोटो देखता है जिसमें एक लड़की सिंडी की तरह दिख रही थी फिर कोरी जैफरी के पास आकर उ वो उसके भाई को उसके खिलाप कर देगी कोरी उसकी बात को इग्नूर करके चला जाता है इसके अगले दिन हम देखते हैं जब सिंडी कपड़े बदल रही थी तब जैफरी रूम में खाना लेकर आता है लेकिन वो सिंडी को निकेट देखकर अंकमपोटेबल हो जाता है तबी सिंडी उसके पास आकर उसे seduce करने लगती है, लेकिन जैफरी बहाँ से भाग जाता है, तबी सिंडी CCTV केमरे की तरफ देखती है, दूसरी तरफ कोरी ये सब देख रहा था, लेकिन जैफरी की लोयल्टी चेक करने के लिए वो उसे कुछ नहीं बोलता, इसके बाद हम द जैफरी अपने बैट पर सिंडी के बारे में सोच रहा था, फिर अगली सुबह कोरी देखता है, जैफरी सिंडी के लिए बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट बना रहा है, ये सब देखकर कोरी जैफरी से कहता है, वो जल्दी ही सिंडी की सरजरी करने वाले हैं, जिसे सुनन के बाद जैफरी बहाँ पर आता है, फिर सिंडी उसे अपनी बातों में फसाने लगती है, और दोनों इंटिमेट हो जाते हैं, सिंडी को क्लोज आता हुआ देखकर कोरी जैफरी को समझाने लगता है, सिंडी यहां से बाहर निकलने में तुमारा इस्तिमाल कर रही है, लेक जैफरी सिंडी को अपनी बहन के बारे में बताने लगता है। उनके पैरंट्स के जाने के बाद वो तीनों एक साथ रहते थे। लेकिन कुछ टाइम के बाद कोरी दूसरी लड़कियों को घर पर लाने लगा और उनकी बहन डिप्रेशन में चली गई और उसकी मौत हो गई। सिंडी भी उनकी बहन की तरह दिखाई देती है। इसलिए उन दोनों ने सिंडी को अभी तक नहीं मारा है। तबी कोरी बहां पर आकर जैफरी को किसी काम के लिए ले जाता है। तबी कुछ टाइम के बाद दोनों भाई अपने साथ एक बेहोश लड़का लाते हैं। फिर कोरी सिंडी को एक कोने पर बान देता है और लड़के के होश में आने के बाद जिंदा ही उसकी सरजरी करने लगता है। सिंडी बार बार उन्हें ये सब करने से मना कर रही थी लेकिन वो लोग उसकी बातों को इगनूर कर रहे थे। ऐसे ही कुछ टाइम के बाद उसी के सा पारी बाते मान रहा था दूसरी तरफ सीसी टीबी में ये सब देखकर कोरी को बहुत गुस्सा आता है और वो जैफरी को कुछ सामान लेने के लिए मार्केट भेज देता है इसके बाद कोरी सिंडी के पास आता है और उसे बताता है उसने ये अपनी बेहन को जहर दे कर मार ड जाला था ये सुनने के बाद सिंडी बहुत जादा डर जाती है फिर कोरी एक गैस रिलीज करता है जिससे सिंडी बिहोश हो जाती है इसके बाद वो सिंडी के होट और उसकी गुफा को सिल देता है जब जैफरी बापस आता है तब वो सिंडी की ये हालत देकर बहुत जाद कर मारती है जिससे जैफरी बिहोश हो जाता है फिर सिंडी यहां से भाग जाती है कुछ टाइम के बाद दोनों भाई होश में आते हैं जैफरी रोने लगता है और कोरी जैफरी को समझा बुचा कर शांत करता है कुछ दिनों के बाद दोनों भाईयों के पास एक लड़की का क बूश में आने के बाद कोरी देखता है उनकी ही लोकेशन पर उसे और जैफरी को बांध कर रखा गया है। इसके बाद कोरी सिंडी से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके भाई को छोड़ दे लेकिन सिंडी ने तो कभी उसे प्यार किया ही नहीं था। इसके बाद हम देखते हैं सिंडी अपने साथ में कुछ कसाई लोगों को भी लेकर गाई थी जिससे वो जैफरी के सामने ही कोरी का कीमा कर सके इसके बाद हम देखते हैं तब भी वहाँ पर औरगन्स लेने के लिए डीलर आता है जो सिंडी को औरगन के बदले काफी सारे पैस और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में